दोस्तों ये घर बनाया दो साल तक आप सबसे दूर रहके ये घर बनाया और इस घर के लिए एक छोटा सा गाड़ेन भी बनाया लेकिन आगे जैसे कड़ी धूब है रहे रुको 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 ये क्या है वाव बटरफ्ला है इंटरेस्टिंग है ना चलिए आगे बढ़ते ह जैसे आके गर्मी का लंबा चुटी है और सबको घुमने भी जाना है तो इन पेड़ पोदों का खयाल कौन रखेगा इनका सीचाई केसे होगा ज्यादा सूचिये मत सीचाई करेंगे ये ये और ये चलिए केसे देखते हैं नहीं पे मैंने एक सोलोनोड भल्प को काम में लिया जो कि किसी भी रेफ्रेजरेशन स्टोर में आपको मिल जाएगा ये दो डाइसों में आपको मिल जाएगा और उसको पावार स्वीच अन स्वीच अब करने के लिए एक स्मार्ट प्लक चाहिए दरसल ये 16 एमपेर वाला स्मार्ट प्लक है इतना बड़ा नहीं चाहिए आपको एक नर्मल 5 अंपयर वाला स्वीच ब्रेकर या स्मार्ट प्लक से आपका काम हो जाएगा और जो की 45 государ में आपको मिल जाएगा ये तरीका काम किया तो आपको TIM टो स्वीच टूब 100 है आपका टूटाल काम हो जाएगा एक्स्ट्रा स्मार्टनेस मिल रहा है convenience टॉप लेवेल का मिलेगा क्योंकि timer schedule तो आप कर सकते हैं एप के थुरू इसको switch up जो है अपने convenience के इसाफ से अपने mobile से जब चाहे जहां चाहे वाल के किसी भी कोने से कर सकते हैं दोस्तों जो theory है वो बहुत ज्यादा simple है पहले इसको समझ लेते हैं दोस्तों किसी भी point में अगर power point में अगर हम अपना smart plug लगा देते हैं तो वो smart हो जाता है मतलब remotely उसको हम switch on switch up कर सकते हैं उसके लिए हमको configure करना होता है उसका एक app आता है उसको mobile में install करके अगर configure कर लेते हैं तो वो network में आ जाता है और उसको हम remotely switch on switch up कर सकते हैं उसके app के तरो यहाँ पे जैसे solenoid bulb को connect किया गया है तो यह अभी mobile से control हो जाना जाए है मतलब पानी छोड़े यहाँ बंद करें हम mobile से decide कर सकते हैं इसको schedule timer लगा सकते हैं practically समझें तो जो plug है इसमें लग जाएगा तो जो power है solenoid bulb को मिल जाएगा और smart plug को हम remotely control करेंगे mobile से mobile में उसका app install हो जाएगा और इससे यह control हो जाएगा interesting बात यह है कि मुझे solenoid bulb कैसे सुझा दरसल मैंने washing machine में देखा कि यहां से पानी आ रहा है बंद हो रहा है मतलब यह कुछ electricity से ही control हो रहा है तो इसको अगर मैं control में ले ले लेता हूँ अपने app के through तो यहां पे मैं जैसे ओक्टर app के through अगर on up कर सकता हूँ तो मेरा काम हो जाएगा यह मेरे दिमाग में आ गया था तो वहां से मैंने यही idea लगाया और यही जुगार आगे जाके क्या होता है चलिए देखते हैं दोस्तों चलिए आप wearing कर लेते हैं दरसल यह जो wear है मोटा है 1.5 mm का है आपको इतना मोटा wear नहीं चाहिए यह बचा हुआ था मेरे घर के काम से तो मैं इसको यूज कर रहा हूँ लेकिन आपको एक नर्माल सा wear चाहिए होगा wearing करने के लिए यहाँ पर जो connector देख रहे हैं यह उसी refrigeration store से आपको मिल जाएगा 2 रूपीज में दोटो वो दे देगा इससे क्या होगा अच्छे से यह connect हो जाएगा आप जब चाहें इसको निकाल सकते हैं और जो दूसरा छोर है उसमें आपको plug डाल देना है तक कि इसको power मिल जाए पहले यहाँ पर switchboard में check कर लेते हैं अच्छे से connect हो आए की नहीं ठीक है ना वो गया चलिए इसको अब हम smart plug में डाल दिया हूं अभी smart plug में चेक कर लेते हैं यह भी सही है अभी तक तो सब कुछ सही चल रहा है दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं कि दोनों टाइप के connection मेंने क्या है नीचे जो नर्माल आप टेप देख रहे हैं इससे मैं पानी दूँगा जब मैं घर में रहूंगा और उपर जो है मेरा solonet bulb लग जाएगा जिसको मैं remotely कंट्रोल करूँगा जब मैं आउटिंग में रहूंगा बाहर रहूंगा तो आराम से मैं इसके थ्रू ही पानी दूँगा आप वरिंग समझ लेते हैं देखिए यहाँ पर smart plug लग गया है वहां से वरिंग हो गया है पिछे की तरब solonet bulb तक अब solonet bulb भी लगा लिया है और उसको connection भी मैंने कर दिया है आप देख लीजिए दोस्तों अब सब कुछ सेथ है excitement टॉप लेवल में दिख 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 यह किया मैंने on और ये पानी आ गया मतलब हमारा कम हो गया मेरा tension खतम अब switch up हाँ थोड़ा लेट हो रहा है switch up थोड़ा लेट हो रहा है switch on भी थोड़ा लेट हो रहा है तरसल वह smartly wifi में trigger कर रहा है तो जो time ले रहा है उसी का है और water भी थोड़ा मुझे force कम लग रहा है सहत टंकी में पानी कम होगा वो अगर sufficient हो जाएगा तो सब कुछ set हो जाएगा हुमारा experiment जो है success है इसमें कोई problem नहीं है और कोई doubt भी नहीं है इसको एक practical approach देना है बस अब summer vacation में 20 असको होना है आराम से कहीं से भी रहके garden को जो है पानी देना है दोस्तों पता नहीं आपको ये वीडियो कैसा लगा लेकिन फिर भी मैं जो मेहनत क्या हूं दो साल के बाद मेरा जो आदत चुट गया था उसके लिए आपका like, share, subscribe बहुत ज़्यादा जरूरी है मैं फिर से आप सबसे connect होना चाहता हूं और आपके लिए informative वीडियो जो है बनाना चाहता हूं तो like, share, subscribe जरूर कीजिएगा मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए खुश रहिए, जैहिं